रावण के वध के बाद प्रभु श्री राम ने रावण के परिवार के साथ कैसा बर्ताव किया? हम प्रभु श्री राम की पूजा तो करें, ये तो अनिवार्य है, लेकिन प्रभु श्री राम से सीखें भी, सबको एक साथ लेके चलें, तभी उनके सपनों का भारत बनेगा।
एक राजनीतिक सवाल मैं आपसे पूछता हूं। आज हम बात करते हैं 500 साल पुरानी, यानी जब बाबरी मस्जिद का निर्माण यहाँ हुआ होगा लगभग, और आगे जब 500 वर्ष के बाद ये इतिहास लिखा जाएगा तो किस रूप से लिखा जाएगा। और मान लीजिए ये जो पूरा विवाद था, जो ईसाइयों के लिए वेटिकन सिटी का जो महत्व है या जो इस्लाम के लिए जो महत्व है मक्का मदीना का, वो हिंदुओं के लिए महत्व है अयोध्या का, राम जन्मभूमि का। लेकिन दूसरे पक्ष के लिए ये सिर्फ एक डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी थी, उनके लिए इसका कोई ऐसा महत्व नहीं था। उनके भगवान यहाँ पैदा नहीं हुए थे और ना ही यहाँ पर कोई नमाज उस समय ऐसी पढ़ी जा रही थी। अगर उस समय दूसरा पक्ष ये कहकर हिंदुओं को इस प्रॉपर्टी को दे देता कि भाई आपके आराध्य यहाँ पैदा हुए थे, आप रख लीजिए, तो आपको लगता है कि भारत का इतिहास कुछ और ही होता?
शायद कुछ और होता, लेकिन देखिए अगर 500 साल बाद हम इस इस युग को फिर से देखेंगे तो हम या तो विवाद के रूप में देख सकते हैं या एक लम्हे से जहाँ पे हमने प्रभु श्री राम के पथ पर चलना शुरू किया। देखिए, प्रभु श्री राम ने रावण को हराया था, सब जानते हैं, लेकिन क्या किसी को मालूम है कि रावण के वध के बाद प्रभु श्री राम ने रावण के परिवार के साथ कैसा बर्ताव किया? कोई जानता है क्या किया प्रभु श्री राम ने? विभीषण ही राजा बना। उनके क्या उनके परिवार पर कुछ भी हानि पहुंचाई प्रभु श्री राम ने? बिल्कुल नहीं। क्या लंका पर कुछ भी हानि पहुंचाई प्रभु श्री राम ने? बिल्कुल नहीं। जब वो वापस आए, उन्हें वनवास किनके कारण हुआ था? कैकेयी मां के कारण। जब वो वापस आए, क्या आपको मालूम है, जब वो वापस अयोध्या आए और कैकेयी मां से उनकी भेंट हुई, सीधे उन्होंने कैकेयी मां के पांव छुए और कैकेयी मां आश्चर्यचकित हो गई और वो गिल्ट फील कर रही थी, और उन्होंने प्रभु श्री राम को आशीर्वाद दिया और उनसे माफी भी मांगी। ये था प्रभु श्री राम का तरीका।
हम प्रभु श्री राम की पूजा तो करें, ये तो अनिवार्य है, लेकिन प्रभु श्री राम से सीखें भी। और उन्होंने एक बहुत एक सुंदर कहा था, मरणांतानी वैराणी, मृत्यु के बाद शत्रुता सब समाप्त हो गई।
हम्म।
और देखिए दूसरे पक्ष में हम कुछ लोग को दे सकते हैं जिन्होंने प्रभु श्री राम का तिरस्कार किया, लेकिन उनको भी देख सकते हैं जिन्हें प्रभु श्री जिन जिन्होंने प्रभु श्री राम का आदर किया। एक आर्कियोलॉजिस्ट हैं के के मोहम्मद साहब, किसी ने नाम सुना है उनका? के के मोहम्मद, किसी ने नाम सुना है? के के मोहम्मद साहब बड़े प्रसिद्ध आर्कियोलॉजिस्ट हैं। कोर्ट में ये साबित हुआ था कि यहाँ पे एक विष्णु मंदिर था और वही विष्णु मंदिर जो श्री राम पे बना हुआ था, और जिसके रिसर्च ने कई हद तक इसको प्रूव किया वो थे के के मोहम्मद साहब। मैं इस विषय पर एक डॉक्यूमेंट्री भी बना रहा हूँ।
अच्छा।
और के के मोहम्मद साहब ने हमारे डॉक्यूमेंट्री में कहा कि देखिए, बाबर तो विदेशी था, वो उज़्बेकिस्तान से आया था, मीर बाकी भी उज़्बेकिस्तान से आया था, और फिर के के मोहम्मद साहब ने कहा मैं तो भारतीय मुसलमान हूँ, मुझे उनसे क्या लेना देना है। तो हम के के मोहम्मद साहब को भी देख सकते हैं, और शायद प्रभु श्री राम चाहेंगे कि हम उसी पथ पर चले, सबको एक साथ लेके चले, तभी उनके सपनों का भारत बनेगा।